Hello friends, welcome to my channel Indian vlog and recipe में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और देखिए अभी मॉर्निंग का टाइम है, सेवन ओ क्लॉक का, और सूर्य देवता निकल आए हैं। और आज हम बनाने वाले हैं चनोली की सब्जी। तो चलिए कैसे बनती है देखते हैं। उसके लिए हमने ले लिया है एक प्याज, थोड़े लहसुन, अदरक, जीरा और ये मेथी दाना है और एक हरी मिर्च, दो टमाटो ले लिए हैं। और ये देखिए कुछ इस टाइप की होती चनोली। चनोली मीन्स छोटा वाला सफ़ेद चना है और इसे मैंने रात में ही भिगो कर रखा हुआ था, एक बड़ी कटोरी चना, और यहाँ पे बॉईल कर लिया है। बॉईल करते टाइम नमक डाल दिया था, ये देखिए, और इसमें थोड़ी थोड़ी सीडलिंग भी हुई है। और इस मसाले को अब हम मिक्सी में पीस लेते हैं। हाँ जी, तो यहाँ पे हमने ले लिया है कढ़ाई में तेल। तो तेल आपने, आप अपने अकॉर्डिंग लीजिए, ज़्यादा या कम। मैंने एक कलची तेल लिया है और इधर मैंने ये मसाला पीस के तैयार कर लिया है। तेल गरम हो जाएगा और हम ये मसाला इसमें डाल देंगे। तो मैं देख रही हूँ गरम हुआ है कि नहीं, हो गया है। तो मैं ये सारा मसाला इसमें डाल दूँगी, पीसा हुआ लहसुन, अदरक, प्याज और टमाटो वाला। और मैंने ढक दिया है क्योंकि तेल के बहुत छींटे उड़ते हैं। ये देखिए, अब हम इसमें चलाएंगे स्पेचुला ताकि ये नीचे से लगे ना। तो मैंने गैस सिम पे कर दी है और इस मसाले को हम इतना पकाएंगे कि ये तेल बहुत अच्छे से छोड़ने लगे। तो कुछ इस तरीके से करना है। देखिए अब हम यहाँ पे करेंगे सारे मसाले ऐड। ये मैंने आधा चम्मच हल्दी डाल दी और अब डालेंगे धनिया पाउडर डाला आधा चम्मच, इन्हें मिक्स किया। अब मैं डालूंगी इसमें मिर्च। हाँ, ये मैंने डाला है सब्जी मसाला, जो रेडीमेड सब्जी मसाला है बादशाह का। और ये लाल मिर्च डाली मैंने, जो कश्मीरी लाल मिर्च है। इससे मिर्ची तेज नहीं लगेगी और कलर बहुत अच्छा आएगा। और ये नमक ऐड कर दिया। नमक अपने स्वाद अनुसार लीजिएगा। चने पकाते टाइम मैंने उसमें नमक डाला था, इसलिए मैं इसमें थोड़ा संभल के ही नमक डाल रही हूँ। और इन सबको थोड़ा अच्छे से हम भून लेंगे। और ये मैंने अमचूर पाउडर डाला है। अमचूर पाउडर से बहुत अच्छा टेस्ट आता है ये सूखे चने की सब्जी में, मतलब चने की सूखी सब्जी में। और मैं थोड़ी देर के लिए ढक के छोड़ दूंगी इसे। अब मैं खोल के देखती हूँ। तो देखिए हमारा मसाला हो गया है और मैंने कुछ करी लीव्स धो के इसमें डाल दिए हैं। करी लीव्स से भी एक बहुत अच्छा फ्लेवर आता है।
अब हम ऐड करेंगे इसमें ये चना। ये मैंने बहुत अच्छे से कुकर में पका लिया है, दो तीन सीटी दे के। तो इसे मिक्स करेंगे और चने में ही जो थोड़ा पानी था वो इसी में ऐड कर दिया है। अलग से हम इसमें पानी ऐड नहीं करेंगे क्योंकि ये मैं बच्चों के टिफ़िन के लिए बना रही हूँ, तो ये रसेदार नहीं बनाऊँगी मैं, बस मसाले की सूखी सब्ज़ी बनाऊँगी। और मैं इसमें ऐड करूँगी थोड़ा सा गुड़, जिससे बहुत ही अच्छा खट्टा मीठा सा टेस्ट आएगा। मीठा तो नहीं आएगा पर टेस्ट बहुत अच्छा आएगा और कलर भी अच्छा आता है सब्ज़ी का। थोड़ी सी चीनी या गुड़ डाल देने से इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे हम और थोड़ी देर के लिए ढक के छोड़ देंगे और फिर हमारी सब्ज़ी हो जाएगी रेडी। तो कुछ पाँच मिनट के लिए पकाना है और देखिए इस तरीके से दिख रही है सब्ज़ी और हमारी सब्ज़ी है अब रेडी। हम कर देंगे अब गैस का फ्लेम बंद। अभी मैंने बंद किया नहीं है, अब कर दूंगी मैं बंद। तो इधर कर दिया मैंने गैस का फ्लेम बंद। Thanks for watching, मिलते हैं।